कि अभी सब्सक्राइब करें है अभी सो घ्राइब करें यूट्योब चानल अफिक एंट्यानिक्ति अनर्श शे कलके सेशन के लिए and we discuss the stocks as well मैं आपको last video में clearly बताया था कि Nifty and Nifty दोनों strong है आज का अगर आप session देखो एक बहुत बढ़ा gap down देखने को मिला उसके बाद वापस पुरा का पुरा recover हुआ है और करीबन flat closing हुआ है तेक है क्योंकि कल expiry है तो flat closing है फोड़ा सा market of wait and watch mode में है हो सकता है कल हम एक range bound session देखने को मिले क्योंकि आप market कही ना कही फसा हुआ है अगर आप उपर में देखो 11,400 एक resistance है नीचे में 11,200 एक support है तो Nifty के लिए ये range हो गया बैंक Nifty के लिए 22,500 एक resistance है और 21,500 एक support है तो मुझे लगता है ये range में काई ना कही है हमें expiry देखने को मिल सकती है कल का session हो सकता है थोड़ा आपको sideways देखने को मिले range bound देखने को मिले और 2 बज़े के बाद थोड़ा expiry basis पर जो moment आता है वो हमें देखने को मिल सकता है afternoon 2 बज़े तक हो सकता है मारकेट sideways रहे उसके बाद हमें volatility देखने को मिल सकता है accordingly आप plan कर सकते हो trade अब analysis करते हैं कल के session में क्या क्या possibilities यह डाइनफ्टी अगर आप देखो यहां से fall आया था एक retracement हुआ है अब या तो यह यहां से ऐसे pattern बनेगा गिर जाएगा यह यह पूरा का पूरा uptrend continue करेगा और नया high बनाएगा थीक है both possibilities are there अभी फिलाल wait and watch करना है आपको थोड़ा सा market फसा हुआ है एक range में मुझे लगता है थोड़ा सा range bound session हमें देखने को मिल सकता है sideways momentum देखने को मिल सकता है sideways के इसाप से हम लोग plan करेंगे monet rates and nifty भी अगर आप देखो nifty भी थोड़ा सा range bound नहीं लग रहा है gap down opening हुआ लेकिन follow through selling हमें देखने को नहीं मिला और strong closing हुआ है 11,300 के उपर ही close किया है 11,400 questions है और 11,200 support है तो मुझे लगता है हो सकता है थोड़ा sideways movement हमें देखने को मिले यहां पे और consolidate करने के बाद एक fresh breakout देखने को मिले वो possibilities जादा है कल के दिन में हम लोग थोड़ा sideways threat जादा plan करेंगे अब discuss करते है stocks मने आपको लास्ट वीडियो में दाबर दिया था sell इसमें definitely आपको ने कफी अचा पैसा बनाया होगा क्योंकि मैंने इसको sell जया था 5.10 के नीचे और यह 500 तक low बनाया है इसमें आपको कफी अचा पैसा आया होगा बंदन bank and petronet जो trade दिया था वो trade trigger नहीं हुआ है क्योंकि मैंने जो levels दिये थे थे मिलें अगर आपको छोटा profit भी मिल रहा है तो आप exit कर लो क्योंकि यह range bound market है तो stop ज्यादा movement नहीं करेंगे market एक range में फसा हुआ है इसलिए मैं आपको यह advice करूँगा कम quantity में trade करो and profit booking फड़ा fast करो आप भी समझते हो कि मैं आपको life trade दे रहा हूँ अगर मैं आपको तीन मैंने से लगाता trade दे रहा हूँ तो उसमें से हो सकता एक दो दिन stop process हो आपको confidence lose नहीं करना है आपको properly level के साब से trade करना है और let's say अगर दो-तिन stop process हुए है तो आप कम quantity में trade करो और profit booking faster करो अब discuss करते हैं stocks stocks कल के session में कौनसे stock पे जाध यान दोने है सबसे पहला stroke होगा voltas voltas अगर आप देखो यहाँ पे resistance लिया फिर fall आया यहाँ पे वापस breakout देने ही कोशिश दिया फिर fall आया वापस breakout देने ही कोशिश कर रहा है फिर से fall आ रहा है तो यह काफे short pattern बन रहा है voltas L&T भी structure अगर आप देखो इसने breakout देने की कोशिश की यह बड़े green candle के बाद लेकिन उपर के level से वापस sellers आ गए क्योंकि यहाँ पर resistance है आप देख सकती हो और मुझे लगता है इसमें भी एक fall में देखने को मिल सकता है L&T में आपको टेलिग्राम चैनल में बता दूँगा लेकिन इसका भी structure काफे अच्छा लग रहा है short के लिए लास्ट आप होगा budget paint budget paint मुझे structure काफे अच्छा लग रहा है buying के लिए क्योंकि अगर आप देखो यह level एक support का का काम करेगा पर exactly prices ने यहां पर support लिया है और उसके बाद उपर जाने कोशिश कर रहा है तो मुझे लगता है यहां से एक intraday में 78 रुपे का आप मुझे देखने को मिल सकता है तो budget paint काफे अच्छा buy रहेगा अगर आपको वीडियो और analysis अच्छा लगा तो वीडियो को like and share ज़रू करना thanks a lot for watching the video see you in the next video